नमस्कार दोस्तों, आज अपने चैनल VIJAY ANAND MASTER MIX पर मैं आपके लिए शाहजहाँनाबाद, जिसे आज पुरानी दिल्ली के नाम से भी जाना जाता है, उसके बनने के पूरा इतिहास को बताऊंगा। इसको आप VIJAY ANAND MASTER MIX पर देख रहे हैं और शुरू में आपसे एक बार रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ये मैप आप देख पा रहे हैं, ये उस समय के शाहजहाँनाबाद का मैप है। इसमें आप एक से लेकर के ग्यारह तक एरियाज़ को कलर कोड जिससे मैंने डिमार्केट भी किया है देख सकते हैं। और उसके अलावा ए से लेकर एच तक एरियाज़ को देख सकते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि जैसे एरिया नंबर सात देखें तो इसमें है गुजूर लाहौर गेट, तो इसमें जो ऊपर टॉप पर आपको छोटा सा एक टिप दिखाई पड़ रहा है वो सभी गेट का एकदम टिप है जहाँ पर कि चौकी हुआ करती थी पुलिस की उस समय में। चार नंबर पर तुर्कमान गेट जैसा आप देख सकते हैं टिप पे था, आप देख सकते हैं यहाँ पर था। और जो आप ब्लू कलर से नीचे बहता हुआ देख रहे हैं पानी सा, वो यमुना रिवर है। उस समय में जो लाल रंग का एरिया है जो सबसे नीचे मैंने दिखाया है जिस पर कोई मार्किंग नहीं है, वो लाल किले का एरिया है। यमुना नदी बिल्कुल इसके पास बहा करती थी। आज यमुना नदी यहाँ से बहुत अधिक दूर जा चुकी है, बहुत अधिक, तो इस वजह से यमुना का जो ड्रिफ्टिंग हुई है वो हुई है। उस समय में यमुना नदी लाल किले के और जो छः नंबर फैज़ बाजार है इसके पास से बिल्कुल बहा करती थी। अगर बात करें तो जैसे कि आप जानते हैं कि बहुत सी सभ्यताएं और डायनेस्टीज़ आई हैं और जो इम्पोर्टेंट वर्ल्ड की मानी जाती हैं उनमें रोमन, मंगोल, मिंग, ऑटोमान और मुग़ल इत्यादि के नाम लिए जाते हैं। और इनका जो प्रभाव पड़ा है वो संसार पर काफ़ी अधिक पड़ा है। ये अपने बड़े क्षेत्रफल के कारण और टैलेंट्स और संसाधनों और अपनी कल्चरल जो योगदान है इनका सिविलाइजेशंस में उनके लिए जानी जाती हैं। आर्किटेक्चर की अगर बात की जाए भारत में तो ये काफ़ी अधिक इंस्पायर रहा मुगल्स का समरकंद से, जो कि तैमूर की कैपिटल थी। और तैमूर जैसा आप जानते हैं कि हमारे मुग़ल जो बादशाह हुए थे उनके वंशज थे समरकंद। और जगह से की जो रच, इलाके समरकंद जगह की जो बिल्डिंग्स थी वहाँ से काफ़ी इंस्पायर हैं भारत की रचनाएँ। और अकबर और जहांगीर के समय में आर्किटेक्चर काफ़ी बढ़ा और आगरा और लाहौर में जो अधिकतर इमारतें उस समय बनाई गई वो इन्हीं के द्वारा बनाई गई, क्योंकि यह सत्ता के केंद्र थे। इसके बाद शाहजहाँ चौदह फरवरी सोलह सौ अट्ठाईस को सिंहासन पर बैठा और इसका इंटरेस्ट बिल्डिंग्स में सबसे ज़्यादा था। इसके प्रेडिसेसर्स का भी था, पीछे के जो बादशाह थे उनका भी था, लेकिन शाहजहाँ का इंटरेस्ट सबसे अधिक बिल्डिंग बनाने में था। और इसने ताजमहल बनवाया जिसको बनने में बारह साल लगे। उस्ताद अहमद ने इसको बनाया उस समय के पाँच मिलियन रुपीस के खर्चे पे।
वो एक बहुत बड़ी रकम थी। इसके बाद शाहजहाँ इतिहास में इमारतें बनाकर अपना नाम छोड़ना चाहता था और आगरा काफ़ी बढ़ चुका था और इसलिए उसने नए स्थान की तलाश शुरू करी। यह भी कहा जाता है कि चूँकि आगरा को उस समय अकबराबाद कहा जाता था और शाहजहाँ चाहता था कि उसके नाम पर कोई शहर बनाया जाए और <clears throat> जो नया शहर हो वो अकबर के नाम से ना पहचाना जाए और उसके नाम से पहचाना जाए, इसलिए भी उसने अकबराबाद को छोड़ने का फैसला किया। उसके रॉयल इंजीनियर्स थे, वो जब घूमने आए, दिल्ली आए तो उन्होंने सलीमगढ़ के किले के पास एक इलाका चुना और कहा कि यहाँ पर नया शाहजहानाबाद बनाया जाएगा। और सलीमगढ़ का किला मैं आपको बताना चाहूँगा कि सूरी सम्राट इस्लाम शाह ने सोलहवीं शताब्दी में बनवाया था। दिल्ली कई सभ्यताओं, माफ़ कीजिएगा, एम्पायर्स की राजधानी पहले रह चुकी थी और हुमायूं ने यहाँ पर दीन पनाह बनाया था, जिसको अपना कैपिटल बनाया था और इसको बाद में पुराना किला भी कहा गया। अकबर ने शुरू में दिल्ली से ही शासन करा था और हुमायूं मकबरा जैसे आप जानते हैं कि आज दिल्ली में ही है। इंद्रप्रस्थ वो जगह थी, अगर हिंदू कनेक्शन की बात की जाए तो इंद्रप्रस्थ वो जगह थी, कहते हैं, जहाँ पर इंद्र भगवान ने पूजा अर्चनाएँ की थी विष्णु भगवान की। और उसके बाद निगमबोध वो जगह है जहाँ पर उन्हें ब्लेसिंग्स मिला, भगवान का उनका आशीर्वाद मिला। और कहते हैं कि यहीं पर अगर पानी में डुबकी लगा ली जाए तो वेदों का समस्त ज्ञान प्राप्त हो जाता है। और निगमबोध स्थान का मतलब भी यही होता है कि जहाँ पर वेदों का समस्त ज्ञान मिल सके। निगमबोध घाट आज आप जानते हैं, यहाँ पर हिंदू लोग शवों को जलाते हैं। अगर बात की जाए पसंद की तो दिल्ली जो था वो सूफ़ी कनेक्शन के कारण जाना जाता है, क्योंकि यहाँ पर चिश्ती संत काफ़ी अधिक हुए, जिनमें कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, निज़ामुद्दीन औलिया और नसीरुद्दीन चिराग दिल्ली प्रमुख हैं। और इन सभी के कारण दिल्ली में मुग़ल बादशाहों का आना जाना काफ़ी रहता था और सभी दिल्ली को काफ़ी पसंद भी करते थे। और सुल्तान पालम क्षेत्र में भी जाया करते थे और जहाँ पर वो जानवरों का शिकार करते थे, खासतौर से नील गायों का। उनतीस अप्रैल सोलह सौ उनतालीस को लाल किले का निर्माण शुरू हुआ, जिसके पूर्व पहले शाहजहाँ ने काफ़ी अधिक ज्योतिषों से सलाह भी ली थी। फाउंडेशन स्टोन को 12 मई सोलह सौ उनतालीस को लगाया गया और उस्ताद हामिद और उस्ताद अहमद ने पूरा सिलसिला कार्य का अपने हाथों में लिया। और चूँकि लाल किले का निर्माण लाल पत्थर से हुआ था और उसकी दीवारें लाल थीं, जिस वजह से इसका नाम लाल किला पड़ गया।
लाल किले के बारे में बताना चाहूँगा कि शाहजहाँ ने जब अपना पेशावर यात्रा की थी तो उसको वहाँ से एक बंद बाज़ार का आइडिया आया था, जिसको कि उसने लाल किले में लगवाया। लाल किला जो था वो आगरे के किले से दोगुना ही साइज़ में था और एक हज़ार गुणा छः सौ शाहजहाई गज, जिसको आज 820 गुणा चार सौ बानवे मीटर कहा जाता है, उतने आकार का इसको बनाया गया। यह कमज़ोर किला था। वजह ये बहुत साफ़ थी क्योंकि मुग़ल एम्पायर उस समय बहुत दूर दूर तक फैला हुआ था और उनको कहीं से भी कहीं तक अपने खिलाफ किसी भी षड्यंत्र का कोई खतरा नहीं था। और सीमाएँ इतनी दूर तक फैली हुई थी कि किले तक तो पहुँचना बहुत ही दूर की बात है। भारत की सीमाओं में भी किसी का प्रवेश उस समय में बिल्कुल असंभव था और मुग़ल पूरी तरह सुरक्षित थे। इसलिए उन्होंने लाल किले को बहुत अधिक मज़बूत किला युद्ध के हिसाब से नहीं बनाया। इसमें दो मुख्य दरवाजे थे जो कि मुख्य शहरों की ओर जाती हुई सड़कों को इंगित करते थे, लाहौर गेट और दिल्ली गेट, जिसको कि अकबराबादी गेट भी कहा जाता है, जो कि उस समय आगरे का नाम था, जैसे मैंने आपको बताया था। और गेट जो थे वो साथ ही साथ ये भी दिखाते थे कि सीमाएँ कहाँ तक फैली हुई हैं और <clears throat> दिल्ली दिल में है, बीच में है, एकदम पूरी मुग़ल क्षेत्र के। लाहौरी गेट जो था उसमें दो बड़े हाथी के स्कल्पचर भी रखवाए गए थे और इसी वजह से उसका नाम हथिया पोल भी कहा जाता था उसके लिए, या एलिफेंट गेट इंग्लिश में अगर कहें तो। इसके अलावा चार अन्य मुख्य गेट थे, दरवाजे थे, जिनमें एक सलीमगढ़ के किले में खुलता था लाल किले से, तीन यमुना नदी में खुलते थे, जिनमें से कि एक सीधे बादशाह के चैम्बर से यमुना नदी में खुला करता था। दीवान खास, दीवान आम और आरामगर, आरामगाह, जिसको कि पर्सनल चैम्बर कहते हैं, इम्तियाज़ महल, मुख्य महल और कुछ अन्य महल और जहानारा महल, जो कि बेगम साहिबा भी कहलाती थी और सबसे बड़ी लड़की थी मुग़ल बादशाह शाहजहाँ की, सबसे लाडली भी थी। इस सभी का निर्माण वहाँ कराया गया। साथ ही साथ एक नहर भी थी जो कि बीच से होकर के निकला करती थी, यमुना नदी से पानी लेती हुई। सभी बिल्डिंग्स जो थी वो एक निश्चित ज्यामिति बनाई गई थी, सब में एक समरूपता थी। इसके बाद जो मेहताब बाग और हयात बाग बाग था उसको लगाया गया, जिसमें सावन भादों पेविलियन भी थे और यहाँ पर फलों और बहुत ही रेयर प्लांट्स को ला करके लगाया गया। एक हमाम भी था और यही <coughs> एकमात्र बिल्डिंग थी जिसमें कि कारपेट नहीं था और सिल्क के कुशन्स थे, बाकी सभी में कारपेट्स थे। इसके अलावा इसको बनने में, लाल किले को बनने में नौ वर्ष का समय लगा और इसकी कॉस्ट जो थी वो छः मिलियन रुपीस आई।
छः चार सोलह सौ अड़तालीस से लेकर के अट्ठारह चार सोलह सौ अड़तालीस तक अपनी कैपिटल को शिफ्ट किया शाहजहाँ ने आगरा से दिल्ली के लिए। उसकी जो कनोपी थी वो गोल्ड और सिल्वर की बनी थी और कॉलम जो थे उनमें कई सारे रतन लगे हुए थे। छः चार सोलह सौ अड़तालीस को एक निश्चित समय पर ज्योतिषियों द्वारा बताए गए समय पर शाहजहाँ आगरा से निकला। मीर याहिया का काशी ने कंपोज किया एक क्रोनोग्राम जिसके लिए उसको पाँच हज़ार रुपये मिले थे उस समय में, और सन था दस सौ अट्ठावन हिजरी या आज का सोलह सौ अड़तालीस। दस दिन तक एक उत्सव चला, कई लोगों को प्रमोशंस दिए गए, रियासतें बांटी गईं, काफ़ी अधिक मुद्राएँ जो थी वो जनता में भेजी गईं, खाना खिलाया गया, एक जश्न काफ़ी लंबा चौड़ा चला और इसके बाद उर्दू बाज़ार, कोतवाली चौक और चांदनी चौक की स्थापना हुई। जहानारा जो थी वो चांदनी चौक के आसपास के पूरे एरिया की मालकिन थी और वहाँ पर एक पुल हुआ करता था जिसमें कि चाँद की रोशनी गिरा करती थी, जिस वजह से इसका नाम जगह का चांदनी चौक पड़ गया। इसके बाद यहाँ पर कई सारे गार्डन्स और बिल्डिंग्स भी बनी। जामा मस्जिद को 1650 से 1656 तक बनाया गया। इसको सादुल्ला खान और खलीलुल्लाह खान ने बनाया था। झरोखा दर्शन एक आराम गाह में जगह थी जहाँ से बादशाह अपनी दर्शन जनता के लिए दिया करते थे। कई मोहल्ले बनाए गए जिनके के नाम मोहल्लों में काम करने वाले लोगों के नाम पर पड़े। जैसे कटरा जो था वहाँ पर कॉमर्शियल काम होता था, कूचा यानी लेन, कटरा नील जहाँ पर कि नील से जुड़े व्यापार के लोग रहते थे, चूड़ी वालान में चूड़ी बनाने वाले, कसापुरा में कसाई लोग, रोदगारान में टेलो बनाने वाले जिसमें एनिमल्स का फैट निकालते हैं वो लोग रहा करते थे, रामदेव वालान में फेल्ट बनाने वाले लोग और धोबी वाला में वॉशरमैन और चिपीवारा में फैब्रिक पेंटिंग करने वाले लोग रहा करते थे। ये मोहल्ले आज भी हैं। फतेहपुरी, सिरहंदी और अकबराबादी मस्जिद बनाई गई जो कि शाहजहाँ की पत्नियों के नाम पर रखे गए नामों पर थीं और उस समय में रानियों का नाम नहीं लिया जाता था, जिस जगह से वो आती थी उस जगह के नाम पर ही रानियों का नाम रखा जाता था। तो राजा शाहजहाँ की ये बेगमें जिन जगहों से आई थीं, सिरहंद, फतेहपुर और अकबराबाद, वहीं से आई हुई जगहों के नाम पर उनके नाम रखे गए मस्जिदों के, और ये मस्जिदें यही बेगम देखा करती थीं। शालीमार बाग <clears throat> जिसको पुराने समय में अजीज़ाबाद भी कहा करते थे, उसको अकबराबादी बेगम के लिए एक मिलियन रुपीस में बनाया गया। रोशनारा बाग उसकी यंगर लड़की के लिए बनाया गया।
अगर जैन कनेक्शन की बात की जाए तो दरीबा वो कॉलोनी थी जहाँ पर जैन मर्चेंट्स रहा करते थे। एक जैन अग्रवाल बैंकर जो थे वो सेंचुरीज से चल रहे थे, काफ़ी समय से जो जैन अग्रवाल लोग थे वो व्यापारी लोग थे और बैंकर लोग थे और वो मुग़ल सल्तनत के काफ़ी करीब थे। जीपचंद शाह नाम का एक बहुत बड़ा व्यापारी था जो कि हिसार से आया था अपने सोलह लोगों के साथ। उसने कई हवेलियों और जैन टेंपल का निर्माण करवाया और वो टेंपल आज जैन लाल मंदिर के नाम से जाना जाता है, लाल किले के पास का। इसके अलावा दिल्ली गेट के पास भी उन्होंने एक और जैन टेंपल का निर्माण करवाया। अगर शाह तुर्कमान गेट की बात की जाए तो यह जगह पुरानी थी और यहाँ पर संत जो थे वो शाह तुर्कमान रहा करते थे। वहीं पर 1240 में उनकी मृत्यु हुई। उन्हीं के पास में ही उनकी जो मज़ार है उनके पास में ही रज़िया को भी दफनाया गया 1242 में, जो दिल्ली की पहली महिला शासक थी। और इस जगह के पास जो गेट है उसका नाम उन्हीं के नाम पर तुर्कमान गेट रखा गया, आज भी है ये। एक हाईवे जाया करता था जो कि बावलीज़ वगैरह और लाल कुआँ और खारी बावली जो थी उनके पास से हाईवे जाया करता था। और <clears throat> साउथ गेट था लाल किले का, जहाँ पर कि लाल किले के साउथ गेट पर लोडिंग अनलोडिंग होती है सामान की और कॉमर्स काफ़ी अधिक होता था। तो इसी वजह से इस जगह का नाम दरियागंज पड़ गया। दरिया मतलब नदी और गंज मतलब ट्रेडिंग की जगह। तो इसी वजह से इस जगह का नाम दरियागंज पड़ गया, जहाँ पर दरिया के पास का जगह है। और खारी बावली नाम इसलिए पड़ा क्योंकि इस कुएँ का पानी, इस बावली का पानी खारा हो गया था समय के बाद। इस जगह का, इस जगह का नाम खारी बावली ही पड़ गया। लाल किला जो था उसको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में 2007 में शामिल किया गया है और ये भारत का इक्कीसवां एडिशन है। इस प्रेजेंटेशन को आपने VIJAY ANAND MASTER MIX पर देखा। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा अगर आपने अब तक नहीं किया है तो। Thank you very much.